हेलो दोस्तों मैं सोरों मलिक आप से भी का टोपिक स्टेडि में स्वागत करता हूँ दोस्तों आज के ओनलाइन प्रैक्टिस टेस्ट में हम देखने वाले हैं जीके के 30 महत्पून पर्शन तो प्लीज आप टेस्ट को पूरा एंड तक लगाएगा और 30 में से आप कितने सही कर पाते हैं वो मुझे कमेंट बोक्स में वीडियो के एंड में जरूर बताएगा और अगर आप चाहते हैं लगातार इसी तरीकी की ओनलाइन टेस्ट वीडियो साथी साथ रीजिनिंग मैथ की वीडियो आपको मिलती रहे आपको उसका आंसर नीचे कमेंट बोक्स में करना है तो चलिए स्टार्ट करते हैं और यार आप लाइक बहुत ही कम करते हैं तो आप टेस्ट को लाइक किया गरें और अपने दोस्तों को सेर भी जरूर किया करें तो आपे पहला कोशन है उत्तर प्रदेश की पूर मुख्य मंतरी मायवती के जीवन पर आधारित पुष्टक बहन जी दा राइज एंड फॉल आफ मायवती के लेकक हैं तो इसका कौन सा राइट आंसर एगा ओप्शन A, B, C, D में से नीचे कमेंट बोक्स में बताईए तो बिल्कुल सही अगर आपने यहाँ पर ओप्शन B लगाया है कोशन नम्बर टू, गुट फ्राइडे निमिन में से किस समोदाय का तोहर है? सोरी तो यहाँ पर बिल्कुल सही अगर आपने ओप्शन D लगाया है कोशन नम्बर टू, दस रूपे के नोट पर किसके हसाखसर होते हैं? तो बिल्कुल सही अगर आपने ओप्शन D लगाया है तो वेरी गूड राइट आंसर D हो जाएगा कोशन नम्बर फोर तेल जल के तल पर फैल जाता है क्योंकि ऐसा करता हूँ कि आपने आंसर कर दिया होगा फोर का राइट आंसर ओप्शन D हो जाएगा ठीक है दोस्तो कोशन नम्बर फाइव, इनको मिलाईए तो देखें पांच वे में आपको इनको मिलाना है और यहाँ पर आपको ओप्शन नीचे दे रखें A, B, C, D में से बते कोन सर रहेगा तो आसे करता हूँ कि आपने मिला लिया होगा पांच वे का भी राइट आंसर आपका D हो जाएगा मतलब कि पहले का आपका होगा दूसरा ठीक है और B का होगा आपका पहला और C का होगा आपका चोथा और D का होगा आपका पांच होगा तो इस तरीके से इनका मिलान होना था आसे करता हूँ कि आपने यही क्या होगा कोशन नमबर 6 पे आजाते हैं मुगलों की दरबारी भासा क्या थी यह आपको बताना है तो बिल्कुल से यहां पे छटे का राइट आंसर ओप्शन ए हो जाएगा कोशन नमबर 7 वास्तविक गैस निमिनलिकित में से किन परिस्थितियों में आदर्स गैस का सा वहवार करती है तो यहां पे दिखे कोशन नमबर 7 का जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा B ओप्शन B इस दर राइट आंसर कोशन नमबर 8 बहुत ही अच्छा है निमिनलिकित में से किस राज्य की राजकिया भासा अंग्रेजी है तो देखे आठ वे का भी राइट आंसर आपका B हो जाएगा ठीक है बई कोशन नमबर 9 और 9 में पूछा जा रहा है भारत में उच नियाले के मुख्या नियाधीस के रूप में पदासीन होने वाली पर्थम महिला थी बहुत ही अच्छा कोशन है तो नोवे का राइट आंसर ओप्शन D हो जाएगा कोशन नमबर कोशन नमबर 10 6 फूट लंबे व्यक्ति की उचाई नैनो मिटर में कैसे व्यक्त की जाएगी तो दसवे का देखे राइट आंसर ने आपे ओप्शन A रहेगा कोशन नमबर 11 क्रोश चेक वह होता है जिससे भुनाया जा सकता है केवल तो बिल्कुर सही है आपे ग्यारवे का राइट आंसर ओप्शन A हो जाएगा कोशन नमबर 12 नेमलिकित में किसकी न्युकती भारत के राज़्पती द्वारा नहीं होती तो यहाँ पे बारवे का राइट आंसर ओप्शन A हो जाएगा कोशन नमबर 13 एक फोटो लेक्ट्रिक सेल परिवर्तित करता है तो थर्टीन का यहाँ पे राइट आंसर जो रहेगा वो ओप्शन B हो जाएगा ठीक है दोस्तों कोशन नमबर 14 संयुक्त राष्ट्य सुरक्षा परिशद में कितने इस्थाई सदस्य देश हैं तो फोटीन का राइट आंसर ओप्शन A हो जाएगा कोशन नमबर 15 निमलिकित में से उन्हें चिनित कीजिए जो कथक नरत्य से सम्मदित नहीं है जो कथक नरत्य से सम्मदित नहीं है तो 15 का राइट आंसर ओप्शन तो D हो जाएगा बिल्कुल सही है कोशन नमबर 16 कोशन नमबर 16 अच्छा कोशन है बहुत बार पूछ जाता है लेम्प की बत्ती में तेल चड़ता है क्योंकि देखे 16 अच्छा कोशन है और इसका राइट आंसर जी बिल्कुल सही यहाँ पर D राइट आंसर हो जाएगा कोशन नमबर 17 डबल रोटी के निर्माण में किस कवक का परियोग किया जाता है तो बहुत अच्छे अगर आप 17 का राइट आंसर ओप्शन C लगा रहे हैं कोशन नमबर 18 सविधान का सतरवा अनुच्छेद तो यहाँ पर देखिए जो सतरवा अनुच्छेद है वो ठारवे का राइट आंसर ओप्शन C हो जाएगा ठीक है दोस्तों कोशन नमबर 19 और 19 है आपका एक किलो कैलोरी उसमा का मान होता है तो यहाँ पर 19 का राइट आंसर ओप्शन C हो जाएगा कोशन नमबर 20 निमिन में कौन सा लोक संगीत दिये गए इस थानों से सुमलित नहीं है दोस्तों 20 वे का राइट आंसर ओप्शन बिल्कुल सही है बी राइट आंसर हो जाएगा कोशन नमबर 21 जो जिला दर्रा जोडता है यह बहुत अच्छा गोशन है बहुत बार आ जुक है पहले भी तो यहाँ पे देखिए जो 21 का राइट आंसर है वो हो जाएगा आपका ओप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा ठीक है बहुत बार 22 ब्रमांड को 99 परतिशत दरश्य बनाता है तो यहाँ पे 22 का राइट आंसर ओप्शन सी हो जाएगा इसका भी ठीक है और 21 का भी सी था 23 निमिन में से कौन महिलाओं और पुर्सों के लिए समान वेतन अधिकार संबंदित नियम लागू करने वाला विस्व का पहला देश बन गया है तो यह कोशन भी काफी अच्छा है बते जल्दी से तो 23 का राइट आंसर जो रहेगा वो आपका बिल्कुल से ही है ओप्शन भी राइट आंसर हो जाएगा कोशन भी 24 निमिन में कौन समलित नहीं है 24 का राइट आंसर आपका उप्शन ए हो जाएगा ठीक है भई 25 एक मील परती मिनट चाल का अर्थ है तो 25 का राइट आंसर ओप्शन ए हो जाएगा 26 अमीर खुसरों ने किसके विकास में अग्रिन्य भूमी का निभाई तो 26 का राइट आंसर आपके उप्शन सी हो जाएगा 27 कार्थिक एक लोक नेत्य है तो 27 का राइट आंसर यहां पर ओप्शन ए हो जाएगा 28 वह उपकरण जो उसम्य उर्जा को यंत्रिक में बदलता है क्या कहलाता है तो यहां पर 28 का राइट आंसर ओप्शन डी हो जाएगा कोशन नमबर 29 अफरीका परदेश का सबसे उचा परवत माउंट किली मंजारो किस देश में इस्तित है तो यहां पर 29 का राइट आंसर ओप्शन सी हो जाएगा ठीक है दोस्तो कोशन नमबर 30 सविधान के लागू होने के समय निमिन आदर्श में से किस को प्रस्तावना में समलित नहीं किया गया था तो 30 का भी राइट आंसर बिलकुर से यह अगर आप ओप्शन सी लगा रहे हैं दोस्तो आज के थे यह टोप 30 कोशन आशा करता हूँ कि आपको यह समझ में आगे होगे यह आपकी है पीडियाप और इसे आप यहां से डाउनलोड कर सकते हैं कहां से टेलीग्राम पे जाकर टेलीग्राम पे जाएगा टेलीग्राम पे जाने के बाद में टोपिक स्टडी सर्च कर लीजेगा वहाँ पे आपको मिल जाएगी सारी पीडियाप डेली जो टेस्ट होते हैं वहाँ पे अपलोड हो जाती है बाकि अगर अभी तक आपने टोपिक स्टडी को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन कोन कर लिजेगा ताकि आपके पास नोटिफिकेशन पहुंचते रहे फेस्बुक और इस्टागराम पे भी आप टोपिक स्टडी को फोलो कर सकते हैं ताकि हर एक update आपको मिलते रहे कोई भी update हो चाये किसी जोब से related हो या फिर कोई motivational quotation हो या फिर कुछ भी आपके लिए जो important होसकता है जो आपके future के लिए important हो सकता है वो सभी कुछ आपको सब जन्यगे मिलते रहेगा Facebook Instagram YouTube तो आप हर जन्यगेा फोलो कर सकते हैं तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए टेक केर वीडियो को देखने बहुत बहुत धने वाद आपका दिन सुभ हो